तो दोस्तों आज है ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 2024, बाजार में आज थोड़ा सा रिकवरी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 22,400 के ऊपर आके 22,402 पॉइंट पे लगभग 0.15% तेजी के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल रात की 10:30 वाली वीडियो में क्लियरली मेंशन कर दिया था। क्या कहा था याद करके देखिए कि ऊपर की तरफ अगर मूव किया तो 22,500 सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल बनेगा। और आज निफ्टी 50 रेजिस्टेंस कहाँ पे मिला, 22,500 के काफ़ी नज़दीक जाके इंटरडे हाई टच किया, 22,476 पॉइंट पे सस्टेन नहीं कर पाया, थोड़ा सा नीचे आके क्लोजिंग दिया, बट खैर कोई नहीं, आज क्लोजिंग भी बहुत अच्छी लेवल पे हुआ 22,400 के ऊपर जाके। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उसके पहले आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके रख दीजिए। और आज रात की जो 10:30 की वीडियो आएगा इसी चैनल के ऊपर, उसे मिस मत करना, बिकॉज कल निफ्टी 50 की एक्सपायरी है, साथ में मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट उसी वीडियो में हम कवर करेंगे, तो वो वीडियो जरूर देखना दोस्तों। इवन उसके पहले भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो आएगा। तो दोस्तों आज की डेट पे हो सकता है कि निफ्टी 50 में कोई बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को नहीं मिला, बट हो सकता है आप और हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स की पोर्टफोलियो आज बहुत अच्छा मूवमेंट दिया। इसके पीछे मेन रीज़न है खास करके मिड कैप सेक्टर, खास करके स्मॉल कैप सेक्टर, खास करके पीएसयू कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स है, जैसे कि डिफेंस सेक्टर की बात करें, डिफेंस पीएसयू सेक्टर में बहुत बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला, तो जिसके चलते हो सकता है कि आपकी पोर्टफोलियो भी आज बहुत अच्छा मूवमेंट दिया, मतलब कंपेयर टू इंडेक्स। तो इंडेक्स की जब बात आती है, ऑब्वियसली हेवीवेट, अ, इंडेक्स की बात करें, बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी में भी आज बहुत अच्छा, अ, लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया, जो कि लास्ट 2-3 दिन से हमने देखा 48,000 के आसपास काफ़ी रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। आज इसको क्रॉस करते हुए ऊपर आके क्लोजिंग दिया 48,189 पॉइंट पे, लगभग 0.46% तेजी के साथ। अब जब बैंक निफ्टी की बात हो ही रहा है तो दोस्तों बैंक निफ्टी में मौजूद एक बहुत बड़े बैंक है, आज सडन बाजार क्लोज हो जाने के बाद एक बहुत ही शॉकिंग अपडेट आया। आइए, जैसे कि इस वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया ना कि आरबीआई का बड़ा झटका, वो बेसिकली एक बड़े बैंक्स को दोस्तों झटका दिया। कौन सा झटका, आइए इसके बारे में थोड़ा विस्तारपूर्वक बात करेंगे। जैसे कि आरबीआई आस्क कोटक महिंद्रा बैंक। दोस्तों आज की डेट पे इंडिया में यानी भारत में, अ, टॉप 5 प्राइवेट सेक्टर बैंक की बात करें, उसमें कोटक महिंद्रा बैंक का नाम आ जाता है। तो आप समझ सकते हो कि इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। और कल दोस्तों अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, शेयर में गिरावट हो सकता है, गिरावट नहीं आप बोल सकते हो क्रैश भी हो सकता है। तो आइए जान लेते हैं मामला क्या है। RBI ask Kotak Mahindra bank to stop issuing, कौन कौन सी चीज़ स्टॉप करने के लिए कहा, फ्रेश क्रेडिट कार्ड इशू, ठीक है, on boarding fresh customers via mobile banking. दोस्तों आज की डेट पे देखिए, आज डिजिटल जमाना है, है कि नहीं, तो जिसके कारण ज़्यादातर जो बैंक्स है ना, चाहे बड़े बैंक्स की बात करें छोटे बैंक्स की बात करें, कस्टमर्स को एक्वायर करने के लिए यानी अपना जो कस्टमर बेस है उसको बढ़ाने के लिए डिजिटल माध्यम से काम करता है। और वहाँ पे दोस्तों बैन कर दिया या बोल सकते हो स्टॉप कर दिया। किस पर्पस किया आइए जान लेते हैं। तो आप देख सकते हो the Reserve Bank of India यानी आरबीआई वेडनेसडे। अच्छा, पहले मैं आपको इस न्यूज़ का टाइम दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना रहे कि ये कब का अपडेट है। पहले आप देख लीजिए, ये देखिए बाजार क्लोज हो जाने के बाद डॉट चार बज के अड़तालीस मिनट का अपडेट है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है आरबीआई द्वारा, the Reserve Bank of India यानी RBI on Wednesday ask Kotak Mahindra Bank to cease, ध्यान से सुनना, to cease and desist from issuing new credit card. पहले आप देख लीजिए कौन कौन सी जगह पे, to stop new credit card onboarding new customers through online and mobile banking channel with immediate effect after it found, क्या यहाँ पे मिला है दोस्तों, कुछ ऐसे रूल्स को वायलेशन किया, serious deficiencies and non compliance in certain areas of its operation. तो दोस्तों आप समझ सकते हो इस वजह से एक्चुअली आरबीआई ने स्टॉप करने के लिए कहा कौन सी जगह पे, एक तो न्यू क्रेडिट कार्ड इशू करना, दूसरा दोस्तों जो डिजिटल, अ, माध्यम से जो कस्टमर्स को एक्वायर करता है बैंक्स ने, वहाँ पे दोस्तों स्टॉप करने के लिए कर दिया या आप बोल सकते हैं एक टाइप का रेस्ट्रिक्शन कर दिया। यही न्यूज़ जैसी बाहर आया अलग अलग मीडिया ने इसको कवर किया, जैसे कि अभी मैं आपको दिखाई है इकोनॉमिक्स टाइम की वेबसाइट में सेम न्यूज़ को ही कवर किया। आप देख लीजिए मनी कंट्रोल की वेबसाइट में यहाँ पे भी सेम चीज़ मेंशन किया। ये देखिए ये भी कितने बजे का अपडेट है, चार बज के तिरपन मिनट, वही साढ़े चार बजे का ही ये एकदम अपडेट है, ठीक है। RBI cracks down on Kotak Mahindra Bank bars onboarding new customer through online mobile banking and issuing new credit card. Same cheese live मिंट की वेबसाइट में आपको मिल जाएगा, हिंदुस्तान टाइम्स की वेबसाइट मिल जाएगा, तो आप चाहे तो चेक भी कर सकते हो। तो आई थिंक अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, जहाँ पे आज कोटक महिंद्रा बैंक की शेयर बहुत दिनों बाद 1.65% मूवमेंट दिया दोस्तों, कल इसमें एक अच्छा खासा गिरावट होने का चांस है, जो कि इसके पहले भी हमने देखा ये सेम चीज़ हुआ था। याद करके देखिए आईएफएल सिक्योरिटीज़ की केस, आईएफएल फाइनेंस की केस में सॉरी, उसका जो गोल्ड लोन सेगमेंट था उसको बैन कर दिया। उसके बाद देखिए शेयर में कितना गिरावट हुआ था, है कि नहीं। तो कहीं ना कहीं देखा जाए मेरे अकॉर्डिंग कोटक महिंद्रा बैंक की शेयर दोस्तों कल अपने रडार में रखिए, शेयर में एक भारी भरकम गिरावट होने का चांस है। हाँ, अब बात यह कि कहाँ तक गिरेगा, तो देखिए लास्ट टाइम जहाँ पे शेयर को अच्छे से सपोर्ट मिला था, यानी अगर हम बात करें ऑलमोस्ट 1750 के आसपास एक बढ़िया सपोर्ट है। ये लेवल अगर टूटा तो उस केस में मे बी 1690 तक जाने का चांस है। अब देखिए कल ओपन कहाँ पे होता है वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा, ठीक है। तो दोस्तों इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट्स है आपके दिमाग में तो प्लीज़ मुझे कमेंट के थ्रू बताइए कमेंट बॉक्स में। ओके, अब चलिए थोड़ा सा मार्केट का हालचाल भी देख लेते हैं बाहर में <coughs> क्या चल रहा है। Sorry, Dow Jones industrial average की बात करें कल रात को क्लोजिंग दिया था 0.69% ऊपर आके। नैस्डैक कंपोजिट की बात करें लगभग डेढ़ परसेंट की तेज़ी में क्लोजिंग दिया था। दोस्तों एक्चुअली आज सुबह सुबह डाउ जोन्स की फ्यूचर था उसमें भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट था, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी पॉजिटिव मूवमेंट हुआ था। अनफॉर्चुनेटली उसके बाद थोड़ा सा नेगेटिव में गया और अभी की बात करें ऑलमोस्ट मार्जिनल चल रहा है, मार्जिनल, ना बहुत गिरावट ना बहुत तेज़ी।
अगर हम बात करें नैस्डैक कंपोजिट की पोजीशन दोस्तों बहुत अच्छी है। तो दोस्तों ये सारे अपडेट आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा उसे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो उसे मिस मत करना, बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड हम बातचीत करेंगे। तो फिलहाल देखिए नैस्डैक की फ्यूचर काफ़ी पॉजिटिव में है। यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील में जो कि कल हमने देखा था ऑलमोस्ट एक डेढ़ परसेंट नीचे आया था, आज फिर से रिकवरी हो चुका, मतलब फिर से स्पाइक देखने को मिला। आपके ब्रेंट क्रूड के अंदर भी देखिए कोई बहुत बड़ा फिलहाल गिरावट देखने को नहीं मिला। आज की डेट पे बात करें ना केवल बैंक निफ्टी उसके साथ साथ और भी बहुत सारे सेक्टर्स है जिसमें अच्छा खासा मूवमेंट देखा, बहुत सारे सेक्टर में गिरावट भी हुआ। ये देखिए आईटी सेक्टर में आज फिर से 0.81% नीचे आके क्लोजिंग दी। इसके पीछे देखिए मेन रीजन है कुछ इंपॉर्टेंट आईटी कंपनीज में करेक्शन होना। निफ्टी ऑटो में भी आज मार्जिनल क्लोजिंग हुआ। फार्मा सेक्टर में आज थोड़ा सा तेजी था, 0.66% ऊपर आके क्लोजिंग था। बट ऑलमोस्ट अगर हम बात करें देखिए आज mid cap small cap segment पे बहुत अच्छा मूवमेंट हुआ, ठीक है, जिसके चलते पोर्टफोलियो भी एक अच्छा खासा मूवमेंट के साथ क्लोजिंग देखने को मिला। बाकी देखिए टॉप थ्री की बात करें, फिलहाल H D F C bank की शेयर आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया 0.35% ऊपर आके। रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर थोड़ा सा करेक्शन हुआ बट स्टिल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल दो हज़ार नौ सौ एक रुपये के ऊपर ही क्लोजिंग हुआ, लगभग 0.59% तेजी में। आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड की शेयर की बात करें ऑलमोस्ट आधा परसेंट ज़्यादा ऊपर आके क्लोजिंग दिया। बाकी देखिए एच एल, अब देखिए एच एल के बारे में मैं क्या बोलूँ, जो लोग इस चैनल को फॉलो करते हैं उनको अच्छे से मालूम होगा। एकदम डे वन से लेके अभी तक एच एल को मैं क्यों बार बार रिकमेंड करता हूँ, आपके सामने एग्जाम्पल है। और क्यों मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि पेशेंस रखिए मार्केट को में, क्यों मैं पेशेंस को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ, आपके सामने एग्जाम्पल है। अगर आप फिर भी समझ नहीं पाएंगे तो देखिए मेरे कुछ, मैं कुछ कर नहीं सकता। अब देख लीजिए आज शेयर 4000 टच किया, और अगर मैं गलत नहीं हूँ, मैं बार बार यही बात बोला था, अगर मैं गलत नहीं हूँ नेक्स्ट दो साल में देखना ये 5 डिजिट यानी 10,000 का आंकड़ा भी क्रॉस कर जाएगा अगर स्प्लिट या बोनस डिक्लेयर नहीं किया। और अभी तो न्यूज़ सुनने का है, देखिए ये जो शेयर है याद करके देखा आज से 7 महीने पहले ही इसी लेवल पे ही स्प्लिट का कंपनी स्प्लिट दिया था, याद आ रहा है कुछ। और 7 महीने में दोस्तों स्प्लिट कवर करके टोटल 100% रिटर्न दिया। इमेजिन कीजिए कितना बढ़िया कंपनी है। उसके बाद देख लीजिए डिक्सन टेक्नोलॉजी, मैं क्यों आपको बार बार बोलता हूँ कि देखिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को जोड़ दीजिए, यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, गवर्नमेंट की पॉलिसीज, याद आ रहा है कुछ। उसके बाद देख लीजिए एनएचपीसी आज फिर से ब्रेकआउट दिया, और साथ में दोस्तों एनएचपीसी को कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जो कि आगे हम वीडियो में कवर करेंगे, देखना मत भूलना, ठीक है। क्योंकि देखिए ये सारे शेयर जो है लगातार मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। अब देखिए इन्वेस्ट करना ना करना वो आपके ऊपर है, मैं बस आपको गाइड कर सकता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर देखिए डेटा पैटर्न्स, इसमें भी आज बेसिकली देखा जाए डिफेंस सेक्टर में बहुत बढ़िया मूवमेंट दिया, चाहे बीडीएल हो, बेल हो, मझगांव डॉक हो, सारे शेयर दोस्तों कहीं ना कहीं पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। उसके बाद टाटा कंज्यूमर, जैसे कि कल रात में भी एक वीडियो में याद करके देखिए मैं आपको कहा था कि ये सारे शेयर गिर सकता है, टाटा कंज्यूमर में भी आज फिर से करेक्शन हो, बिकॉज देखिए कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है उसमें एक्चुअली काफ़ी गिरावट देखने को मिला। और उसके बाद आज सुबह सुबह एक्चुअली जो ब्रोकरेज है ना, ब्रोकरेज ने अगर पॉजिटिव रेटिंग दे देता, पॉजिटिव टारगेट दे देता, तो उस केस में मामला सुलझ जाता, बट एक्चुअली ब्रोकरेज ने इसको नेगेटिव रेटिंग दिया, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है।
जिस वजह से शेयर में गिरावट हुआ। टाटा एलेक्सी का आज रिजल्ट आउट है, जिसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। एक्चुअली रिजल्ट खराब हुआ बट कंपनी अच्छा डिविडेंड दिया। और लास्ट एंड फाइनल बात करें, देखिए मैक्स हेल्थ केयर एक जो कि लार्ज कैप कंपनी आज के डेट बन चुका है, अच्छी कंपनी है, इसमें भी आज बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। बाकी दोस्तों वीडियो खत्म करने से पहले, जैसे कि अक्सर मैं बोलता हूँ पहले वाली वीडियो में कि आपको और कौन सी टॉपिक के बारे में जानना है, कौन सी शेयर के बारे में जानना है, कमेंट के थ्रू बताइए। तो प्लीज़ दोस्तों बता देना। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।